अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को टेंथ क्लास के उर्दू के दरख्शा के किताब से चैप्टर नंबर 24 पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका नाम है zahreishq। ठीक है, देखिए ये चैप्टर थोड़ा फिल्मी टाइप का है, फिल्म स्टाइल का। ठीक है, वैसे ये चीज़ आप लोगों को जानना ज़रूरी है कि आखिर ये चैप्टर है क्या, क्या ये कोई अफसाना है या फिर गज़ल है या फिर ये शायरी है या फिर ये मजमून है, क्या ये चैप्टर क्या है। तो ये जो चैप्टर है ये एक masnavi है। अब यहाँ पर सबसे पहला सवाल आप लोग के माइंड में उठ रहा होगा कि आखिर masnavi किसे कहते हैं। तो देखिए, masnavi जो है ना वो एक अरबी लफ्ज़ से मिलकर बना हुआ है जिसका मानी होता है दो दो किया हुआ, यानी कि masnavi के प्रत्येक लाइन में, हर एक लाइन में दो दो मिसरे होते हैं और दोनों मिसरे एक दूसरे के हम काफिया होते हैं। और मुझे यकीन है कि आप लोगों को समझ में नहीं आया होगा, तो अब मैं आप लोगों को एकदम विस्तार से समझाती हूँ। देखिए, सबसे पहली बात, masnavi शेर व शायरी के अंदाज़ में ही लिखी जाती है। जिस तरह शेर व शायरी लिखी जाती है ना, जिस तरह कविता लिखा जाता है, इन the same way उसी अंदाज़ में masnavi को लिखा जाता है। ठीक है, बट masnavi के प्रत्येक लाइन में दो दो मिसरे होते हैं। अब इसका मतलब क्या हुआ, आप इमेज पर देखिए, जो masnavi शो हो रहा है उसको देखिए। इस masnavi के पहले लाइन में दो मिसरे हैं, आप लोग देख पा रहे हैं। उसी तरह दूसरे लाइन में भी दो मिसरे हैं, तीसरे लाइन में भी दो मिसरे हैं, चौथे लाइन में भी दो मिसरे हैं, यानी कि प्रत्येक लाइन में, हर एक लाइन में दो दो मिसरे हैं। एक मिसरा आप लोग के बाएं हाथ की तरफ और एक मिसरा जो है ना आप लोग के दाएं हाथ की तरफ है। ठीक है, यानी कि दोनों मिसरे को आधा आधा बांट दिया गया है। तो masnavi के प्रत्येक लाइन में दो मिसरा होता है, ठीक है, और दोनों मिसरे एक दूसरे के हम काफिया होते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, तो इसको समझने के लिए आप लोगों को इस masnavi के पहले लाइन का दोनों मिसरा पढ़ना होगा। पढ़िए, मैं आप लोगों को पढ़कर बताती हूँ, रुकिए। देखिए, पहला लाइन में दोनों मिसरा को पढ़िए। पहला मिसरा है कि एक किस्सा अजीब लिखता हूँ। ठीक है, इसके लास्ट में क्या आ रहा है, हूँ आ रहा है। अब दूसरा मिसरा पढ़िए, पहले लाइन का ही दूसरा मिसरा कि दास्तान गरीब लिखता हूँ, इसके लास्ट में भी हूँ आ रहा है। यानी कि दोनों मिसरों में, पहले लाइन के दोनों मिसरों में लास्ट में हूँ और हूँ आ रहा है, यानी कि लास्ट का जो प्रोनाउंसिएशन है, उच्चारण है, वो एकदम सेम है। इसी को बोला जाता है हम काफिया। ठीक है, उसी तरह दूसरा लाइन पढ़िए, दूसरा लाइन का दोनों मिसरा, ताज़ा इस तरह की हकायत है सुनने वालों को जिससे हैरत है। दोनों के लास्ट में है और फिर है, इस it means ये क्या है, एक दूसरे के हम काफिया हैं। ठीक है, तो I think आप लोग को समझ में आया होगा कि masnavi उसे कहते हैं जिसके प्रत्येक लाइन में दो दो मिसरा हो और हर मिसरा एक दूसरे के हम काफिया हो, उसी को कहते हैं हम लोग masnavi. ठीक, तो ये चैप्टर जो है एक masnavi है और आप लोगों को इस पूरे masnavi को नहीं पढ़ना है, नहीं, आप लोगों को इस masnavi के एक छोटे से टुकड़े को पढ़ना है, एक छोटे से हिस्से को। जैसे कि एक फ़िल्म होता है तो आप लोगों को पूरा फिल्म नहीं देखना है, उस फिल्म का सिर्फ ट्रेलर देखना है, you can say, ठीक है। ये जो masnavi है zahreishq नाम का, ये बहुत ही लंबा masnavi है, तो उस पूरे masnavi को पढ़ने के बजाय आप लोगों को उसका एक छोटा सा टुकड़ा पढ़ना है, एक छोटा सा अंश पढ़ लेना है, ठीक है। तो मैं आप लोगों को पूरा masnavi पढ़कर बताऊंगी, पूरा कहानी बताऊंगी कि आखिर इसमें क्या बताया गया है बात, बहुत ही इंटरेस्टिंग सा है, ठीक है। तो सबसे पहले इस चैप्टर के राइटर के बारे में जान लीजिए, उनका नाम जान लीजिए और उनके बारे में कुछ डिटेल्स जान लीजिए, क्योंकि आप लोग जानते हैं एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है और इसीलिए इनके बारे में जानना ज़रूरी भी है। तो देखिए, zahreishq नाम के masnavi के जो है ना लेखक, मुसन्निफ़, वो है shauq lakhnavi। zahreishq नाम के इस चैप्टर के लेखक कौन है, मुसन्निफ़, तो वो है shauq lakhnavi। तो सबसे पहले इनके बारे में जानिए। देखिए, shauq lakhnavi का जो है ना रियल नेम, असल नाम तसद्दुक हुसैन खां है, लेकिन वो मशहूर हो गए shauq lakhnavi से। कैसे? क्योंकि उनका तखल्लुस था शौक, ठीक है, यानी कि वो अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में शौक नाम यूज़ करते थे, ठीक है। तो उनका तखल्लुस था शौक, और उसके बाद से उनकी पैदाइश हुई थी 1783 ईस्वी में लखनऊ में। तो देखिए, शौक था तखल्लुस और लखनऊ में वो पैदा हुए थे, तो शौक प्लस लखनऊ क्या हो गया, shauq lakhnavi। तो इसीलिए ये shauq lakhnavi के नाम से मशहूर हो गए, भले ही इनका नाम था तसद्दुक हुसैन खां, ठीक है। आगे बढ़िए, इनके वालिद यानी कि इनके पिताजी का नाम था आगा अली खां, जो एक तबीब थे। तबीब आप बोल सकते हैं डॉक्टर, ठीक है, हकीम उस वक्त बोला जाता था, पहले के ज़माने में जो है ना हकीम बोला जाता था, ठीक है। तो मतलब इनके वालिद जो थे ना वो एक तरह से डॉक्टर का फ़र्ज़ अदा करते थे, लोगों को दवा बेच बेचा करते थे और इलाज भी करते थे, यानी कि तबाबत का ख़ानदानी पेशा था, यानी कि इलाज करने का, दवा बेचने का जो है ना इनका ख़ानदानी पेशा था। सभी लोग इनके ख़ानदान में सभी लोग जो है ना दवा बेचने का काम, इलाज करने का काम, एक तरह से हकीम का काम करते थे, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है कि shauq lakhnavi का ख़ानदानी पेशा क्या था, तो तबाबत था, ठीक है। आगे बढ़िए, shauq lakhnavi की इब्तदाई तालीम घर पर ही हुई। शुरुआती शिक्षा जो है ना इन्होंने घर पर ही हासिल कर ली, और उसके बाद से बहुत जगह बहुत सारे फेमस टीचर से जाकर ये पढ़ाई की है, लेकिन घर पर सबसे पहले ये शुरुआती शिक्षा लिए थे। उसके बाद से बहुत ज़्यादा मशहूर मशहूर टीचर से जाकर ये पढ़ाई किए थे, ठीक है। और उसके बाद से शायरी की इब्तदा गज़ल से की, लेकिन masnavi निगार से मशहूर हुए। shauq lakhnavi जो है ना वो शायरी की शुरुआत जो है ना गज़ल से किए थे। देखिए, शायरी में ये सारा चीज़ आता है, गज़ल आता है, masnavi आता है, मरसिया, जो भी चीज़ अगर शेर व शायरी के अंदाज़ में लिखा जाता है ना उसको शायरी के कैटेगरी में रख दिया जाता है।
ठीक है। जैसे कि नज़्म यानी कि कविता को शायरी के कैटेगरी में रखते हैं, क्योंकि नज़्म यानी कि कविता जो है वो हम लोग शेर व शायरी के अंदाज़ में लिखते हैं और पढ़ते भी हैं, इसीलिए नज़्म को किस में रख देते हैं, शायरी की कैटेगरी में। उसी तरह गज़ल, गज़ल को भी हम लोग शायरी के अंदाज़ में लिखते हैं और पढ़ते हैं, तो गज़ल भी जो है ना शायरी का एक कैटेगरी है। इन द सेम वे masnavi को भी शायरी के अंदाज़ में लिखी जाती है, तो masnavi जो है ना वो भी शायरी का ही कैटेगरी है, ठीक है। तो जो भी चीज़ है शेर और शायरी के अंदाज़ में लिखी जाएगी, ठीक है, उसको हम लोग शायरी के कैटेगरी में रख देते हैं। तो shauq lakhnavi जो है ना वो शायरी की शुरुआत गज़ल से किए थे, ठीक है। गज़ल से ये मशहूर नहीं हो पाए, इनको जो है ना ज़्यादा शोहरत नहीं मिल पाई, तो ये अब masnavi लिखना शुरू कर दिए। और जब इन्होंने masnavi लिखा ना तो ये इनकी masnavi बहुत ज़्यादा फेमस हुई और उसके साथ साथ इनको बहुत ज़्यादा शोहरत मिली और ये एक masnavi निगार से बहुत ज़्यादा फेमस हो गए, masnavi लिखने से, ठीक है। तो यही होता है ज़िंदगी में, बनना कुछ और रहता है और बन कुछ और जाते हैं, लक्ष्य कुछ और रहता है और मतलब हम देखिए खुदा के आगे तो किसी की नहीं चलेगी, खुदा जो चाहेगा वही करेगा। तो उसी तरह ज़िंदगी के साथ भी होता है, हम लोग कुछ और ही बनना चाहते हैं लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर रहता है, किस्मत कुछ और ही बनवा देता है, ठीक। तो ये बहुत बड़ी बात थी। shauq lakhnavi वो गज़ल लिखने की वजह से फेमस होना चाहते थे, लेकिन वो masnavi लिखना शुरू कर दी और masnavi निगार से बहुत ज़्यादा मशहूर हो गए, ठीक है। आगे बढ़िए, इनके कुछ masnavi का नाम आप लोगों के बुक में दिया है, जैसे कि zahre ishq, ये एक masnavi है, बहार इश्क और फ़रेब इश्क। लेकिन इन तीनों में जो सबसे ज़्यादा फेमस masnavi है, जिसको सबसे ज़्यादा शोहरत मिली, वो था zahre ishq, ये मत भूलिएगा, ठीक है। और लास्ट में shauq lakhnavi का इंतकाल हो गई थी 1871 ईस्वी में लखनऊ में ही, ठीक है। तो ये हो गया shauq lakhnavi के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को याद रखना है। अब चलिए मैं आप लोगों को zahre ishq नाम के इस masnavi की पूरी कहानी को बताती हूँ कि आखिर क्या बताया गया इसमें। देखिए मैं आप लोगों को ज़ुबानी ही बताऊँगी क्योंकि ये masnavi भले ही ट्रेलर है, एक छोटा सा टुकड़ा पढ़ना है, लेकिन बहुत लंबा है ये, और प्रत्येक लाइन को मैं आप लोग को पढ़ पढ़ कर बताऊँगी ना उसका मतलब मानी, तो बहुत ही लंबा वीडियो बन जाएगा, ठीक है। छोटा ही है, मतलब ये टुकड़ा है, zahre ishq masnavi का एक टुकड़ा है, लेकिन बहुत ही लंबा है। वैसे मैं चाहूँगी तो पढ़कर बता सकती हूँ। देखिए शुरू का तो मैं आप लोग को पढ़ कर बताई ही कि ये किस्सा अजीब लिखता हूँ, दास्तान गरीब लिखता हूँ। इसमें shauq lakhnavi बोल रहे हैं कि मैं एक किस्सा जो है, कहानी अजीब सा लिख रहा हूँ, और ये जो कहानी है वो एक गरीब की कहानी है, गरीब का दास्तान है। और गरीब किसको बोल रहे हैं यहाँ पर, shauq lakhnavi, वो अपने आप को बोल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए एक एक लाइन अगर पढ़कर बताऊँगी तो बहुत लंबा हो जाएगा। मैं आप लोग को डायरेक्ट पूरी कहानी ही बता दे रही हूँ ज़ुबानी कि आखिर shauq lakhnavi इसमें क्या बताए हैं, ठीक है। तो देखिए shauq lakhnavi जो है ना वो बोल रहे हैं कि एक मैं गरीब की दास्तान बता रही हूँ, और वो गरीब किसको बोल रहे हैं, अपने आप को बोल रहे हैं, ठीक है, गरीब की कहानी, ठीक है। तो बोल रहे हैं कि जिस मोहल्ले में मैं रहता था ना, कौन बोल रहे हैं? shauq lakhnavi अपने आप को बोल रहे हैं, ठीक है। जिस मोहल्ले में, जिस गांव में मैं रहता था, उसी मोहल्ले में एक सौदागर रहता था जो कि बहुत ज़्यादा शान और शौकत वाला था। उसके पास पैसे की कोई नहीं, कमी नहीं थी। उसका ख़ानदान उस गांव का सबसे बड़ा ख़ानदान था, सबसे इज्जत पाने वाला इंसान था। सभी गांव के लोग जो है ना वो उस सौदागर को बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करते थे, इज्जत देते थे। बहुत पैसे वाला था वो सौदागर। और उसी सौदागर की एक बेटी थी जो कि बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी, मतलब लाखों में एक थी। उसके जैसा खूबसूरत उस शहर में कोई था ही नहीं, इतना वो खूबसूरत थी, ठीक है। मतलब वो सादा पोशाक भी पहनती थी ना, बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती थी। उसकी चाल ढाल और उसके बाद से उसकी आंखों के सामने हिरण की आंखें भी फीकी पड़ जाए, इतना खूबसूरत थी कि उसके माँ बाप यानी कि सौदागर और उसकी बीवी अपने बेटी को देखते भी नहीं थे, ठीक है, कि मेरी बेटी को नज़र लग जाएगा, सोचिए। और उस लड़की को सबसे ज़्यादा शौक़ था शेर व शायरी करने में, शेर व शायरी करती थी और पढ़ने में उसको सबसे ज़्यादा शौक़ था, ठीक है। उसकी आंखों को देखकर उसकी माँ के दिल को शांति मिलती थी, ठीक है, इतनी खूबसूरत थी वो बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो एक दिन अचानक हुआ ये कि चारों तरफ आसमान काला हो गया, चारों तरफ तेज़ हवाएं चलने लगी और बारिश होने लगी। कुछ देर तक बारिश हुई, आसमान काला एकदम, चारों लग रहा कि मतलब एकदम शाम हो गया उस तरह, ठीक है। और उसके बाद से पूरा दबा कर बारिश हुआ और बारिश होने के बाद फिर से आसमान खुल गया, एकदम आसमान साफ़ हो गया और इंद्रधनुष निकल आया। इंद्रधनुष यानी कि रैम्बो, बारिश होने के बाद रैम्बो तो निकल ही आता है, इंद्रधनुष। तो उसी तरह जो है ना तेज़ बारिश हुई थी और बारिश ख़त्म हुई, बादल साफ़ हुआ यानी कि आसमान साफ़ हुआ, तो इंद्रधनुष निकल आया, ठीक है। तो उसी इंद्रधनुष को देखने के लिए जो है ना shauq lakhnavi छत पर गए थे। छत पर छत पर गए थे वो, मतलब एक तरह से सैर करने के लिए, टहलने के लिए shauq lakhnavi. तो जाकर टहल रहे थे तो देखे कि उसके सामने जो छत है, उसके सामने वाला जो छत है उसी पर वो सौदागर की लड़की बैठी हुई है और उसके साथ ढेर सारी उसकी सहेलियां भी है और नौकरानी भी है, ठीक है। और बहुत ज़्यादा मतलब shauq lakhnavi उस लड़की को देखे ना तो शॉक्ड हो गए, इतनी ज़्यादा खूबसूरत थी। अब उस लड़की को ये देखते ही जा रहे थे, देखते ही जा रहे हैं, क्या बताएं इनको। अब उस लड़की की जो सहेली थी और जितनी भी नौकरानी थी वो वन बाई वन करके नीचे चली गई लो, सीढ़ी से उतर कर, कोई काम था, उस सभी सहेलियाँ सभी नौकरानी चली गई लो। अब बेचारी वो जो खूबसूरत लड़की थी वो छत पर अकेले बच गई और वो अकेले ही मज़ा ले रही थी इंद्रधनुष को देखकर, ठीक है, और मज़ा ले रही थी। और shauq lakhnavi तो भाई देखते ही जा रहे थे उस लड़की को। अब हुआ ये कि उस लड़की की आंखें shauq lakhnavi की आंखों से दो चार हुई, यानी कि आंखों से आंखें मिला। और shauq lakhnavi भाई उस लड़की को मतलब क्या बताइए, शॉक्ड हो गए थे। तो उस लड़की को देखते ही जा रहे थे, देखते ही जा रहे थे। इनके माइंड में ये भी आइडिया नहीं आ रहा था कि मतलब उस लड़की से बातें करे, ठीक है, या फिर उसको इशारा कर कर पास बुलाए और उससे कुछ बातें करे, नहीं, ये मतलब देखते ही जा रहे थे, इतना ज़्यादा ये शॉक्ड हो गए थे।
अब इसी तरह देखने की सिलसिला चलती रही, वो भी लड़की देख रही थी, ये भी देख रहे थे, ठीक है। देखने की सिलसिला चलती रही चलती रही, देखते देखते शाम भी हो गया। और शाम होने के बाद उसी लड़की की एक नौ-, नौकरानी आई, ठीक है, और आकर बोली उस लड़की से कि देखिए चलिए आपकी अम्मी बुला रही हैं, ठीक है। उसके बाद से वो लड़की उठी और चली गई नीचे। अब बेचारी shauq lakhnavi देखते ही देखते रह गए और लड़की चली भी गई, इशारा कर कर ना बुलाए ना उससे बातें किए, वो लड़की चली भी गई। और यहीं पर आप लोग का कहानी होता है ख़त्म। अब ये पूरा एंड नहीं है, इसके आगे भी कहानी है जो कि आप लोग पूरा masnavi पढ़ेंगे तब आप लोगों को पूरा कहानी समझ में आएगा और पूरा कहानी का एंड मालूम चलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग को ट्रेलर देखना था, ट्रेलर में सब कुछ थोड़ा ना बता दिया जाता है, ठीक है। तो उसी तरह ये भी था, ठीक। आई थिंक आप लोगों को समझ में आया होगा। तो कोई भी कंफ्यूजन है इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। मैं आप लोगों को जो कुछ भी समझाई समझ में आया ना तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और उसके बाद से आप लोगों को सबसे ज़्यादा शेयर करना है अपने पड़ोसियों अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए। And most of the all don't forget to subscribe my channel if you are new here on my channel. अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन यानी कि घंटी को दबा लीजिए। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।